विच्वाज सारंके स्थीपा की मांग अंजोरो से कीर और जाच और फर्जी पॉलिट बन जिवाओ के लिए इंसो आज पुलिस का अत्याचार नहीं सहिंगे और पुलिस ने जो रोका है वे दिखता है कि हम लोगों को आंदोनन करने से रोका है कॉलिस के नेतरत में आज विश्वाज सारंके बंगली का घिराफ किया गया है चूकि ये तदकाली मंत्री थे जिनकी नेतिक जिन्मेदारी बनती है इनके संद्रक्षाड और इनकी नाग के नीचे 219 फर्जी कॉलेजों को माननेता दे दी गई जो की कागजों में संचाली तो रहते ये लाखों नर्सिंग के छात्र शात्रों को इनों में भविश्च अंधिकार में कर दिया है बर्बाद और आज तारीक तक ना CBI ना किसी जांच एजनसी ने विश्वाज सारंक और ततकालीन अधिकारियों से पूछताच क्यों नहीं किये तो कहीं न कहिए पूरी जाज संदे के गेरे में हम चाहते हैं जो दोशी अधिकारी और मंतरी थे उनसे पूछता चोनी चाहिए और टेक कारेवाई होनी चाहिए और सरकार को सपष्ट करना पड़ेगा कि ये पुलिस का जो उपयोग कर रहे हैं किसके लिए कर रहे हैं आप छातरों की आवास को दबाना चाहते हैं आप छातर निताओं की आवास को दबाना चाहते हैं आपको ये कारे भाई तो शिक्षा माफियों के खिलाफ करनी चाहिए मिलकुल नहीं मद्यप्रदेश में CBI दिग गई CBI के अधीकारियों की शिकायत की हो CBI को गिरफ्तार करवा है निश्यती अभी बहुत लंबी जाज बाकी है वो अभी तो हजारों की संख्या में ऐसे दोशी अधीकारी है जिन्होंने पूरे मद्यप्रदेश में शिक्षिया माफियों के साथ साड़गाट करके कागा जो में कॉलेज संचालित किये जिसकी वज़े से लाक उछात्र शात्राओं का भविश बरबाद हो गया नसिंग कॉलेज गोटाले में सामने तथ्याएं हैं सामने तथ्याएं कि ये इसमें नम्मा खुटा लो और सीबी आई इनने क्लीन चेट दिए दी दस लाक रुपे लेकर बाकी पटवारी और दूसरा प्रसाशन भिग गया इसलिए अब ये सीबी आई तो बचा नहीं अब ईडी सेच की जाना चाहिए कोई ताले लहीं लगे हैं सब खुले हैं और चल रहे हैं इसलिए एडी जहां चोड दोशी लोगों पर कारवाई हो हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद